वेलकम फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे नाखूनों में होने वाले Fungal Infection के बारे में। नाखूनों में होने वाले Fungal Infection को टीनिया अंगुअम या अनिकोमाइकोसिस बोला जाता है। ये एक ऐसी कंडीशन है जिसका इलाज थोड़ा सा कठिन पड़ता है, उसी के बारे में समझेंगे, इसके लक्षण को, कारण और इसका कैसे इलाज करा जाए, राइट। सो नाखूनों में होने वाला जो फंगस इन्फेक्शन है, अगर बात करें किसको ज़्यादा कॉमन होता है तो ज़्यादा जैसे जो खेती बाड़ी का काम करते हैं, जो ज़्यादा देर पानी में रहते हैं, या ऐसे लोग जो गार्डनिंग का काम करते हैं, माली वगैरह हो गया, या घर में जो हाउस वाइफ होती हैं या मेड होती हैं बर्तन साफ़ करने वाली, या ऐसे लोग जो जैसे स्विमिंग पूल में ज़्यादा काम करते हैं, राइट, या ऐसे लोग जो कपड़े धोते हैं, तो मतलब ज़्यादा देर हाथ और पैर अगर पानी में किसी का रहता है तो उनको ये Fungal Infection होने के चांसेस रहते हैं। और पैर के नाखूनों में Fungal Infection के चांसेस ऐसे व्यक्तियों में ज़्यादा हो जाते हैं जो जूते पहनते हैं ज़्यादा देर तक या मोजे पहनते हैं, स्पेशली अगर वो गंदा हो जूता या तो उस व्यक्ति को पसीना ज़्यादा आए, राइट, ऐसे केसेस में ये Fungal Infection होने के चांसेस रहते हैं। कई लोग प्लास्टिक वाले जूते पहनते हैं जो कि बहुत ही ख़तरनाक होता है। पानी से बचने के लिए प्लास्टिक का जूता तो पहन लिया, पर पैर के अंदर पसीना होता है और वहाँ से फिर वो Fungal Infection इन नाखूनों में लग जाता है। तो ये इन्फेक्शन हाथ की उंगलियों में भी लग सकता है, पैर में भी लग सकता है। ये जो फंगस है एक तरह का ये छुआछूत की प्रॉब्लम होती है, मतलब कंटाजियस इलनेस है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो सकती है और कई बार जानवरों से जैसे कुत्ते बिल्ली हैं उनसे भी हमारे शरीर में आ सकती है। और ज़्यादातर गंदगी में, गर्म क्लाइमेट में, हॉट ह्यूमिड क्लाइमेट में, जब बरसात का मौसम होता है, गर्मी का मौसम होता है, ऐसे केसेस में ये अमूमन शरीर को लग जाती है। ज़्यादातर बार तो पता भी नहीं चलता कि ये कहाँ से हुई है, या तो घर में किसी को फंगस का इन्फेक्शन है तो उससे हमारे शरीर में आ सकती है और स्पेशली उंगलियों में लग सकती है। जैसे किसी के बालों में इन्फेक्शन है या स्किन में इन्फेक्शन है, उसकी चमड़ी में है, तो वो खुजाएगा तो उसके नाखूनों में लग जाती है, राइट। तो ये तो मेन कारण है और इस तरह के लोगों में होती है। वैसे उम्र के साथ साथ ज़्यादा चांसेस होते हैं कि इन्फेक्शन हो जाए, या किसी को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो तो उसको होने के चांसेस रहते हैं, या किसी का शरीर कमज़ोर हो रहा है किसी भी कारण से, तो ऐसे व्यक्ति में ये फंगस के इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। तो ये एक तरह का इन्फेक्शन के कारण होने वाली बीमारी है, Fungal Infection के कारण टीनिया इन्फेक्शन होता है। ना तो ये बैक्टीरिया से होती है, ना वायरस से होती है, ना कोई प्रोटोजोआ से, ना तो एलर्जिक कंडीशन होती है, डर्मेटाइटिस, उस टाइप की प्रॉब्लम नहीं है। अगर किसी के नाखून आड़े तिरछे हो रहे हैं तो इसका मतलब कि एक बार उनको दिखवा लेना चाहिए, डॉक्टर को चेक करा लेना चाहिए कहीं ये फंगस का इन्फेक्शन तो नहीं है। अब इसके अगर लक्षण को समझें कि नाखून में हमारे ये Fungal Infection हो गया, इसको कैसे पता करें। नाखून जिस व्यक्ति का अफेक्टेड रहता है अमूमन वो थोड़ा झड़ने लगता है, मोटा हो सकता है, उसका साइज टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, उसके जो कलर में बदलाव हो सकते हैं, कई बार पीला, कई बार काला, कई बार उसके बीच का।
कई बार अगर लंबा इन्फेक्शन चला तो पूरा नाखून झड़ सकता है। तो इस तरीके से बदलाव आते हैं। तो अगर किसी के नाखून आड़ा तिरछा हो रहा है, वो झड़ता जा रहा है, आसानी से टूट जा रहा है, तो ये Fungal Infection होने की निशानी है, ये टीनिया का इन्फेक्शन होने की निशानी है, इलाज करवाना चाहिए। जांच की बात करें तो अमूमन ये देख के पता चल जाता है। कुछ केसेस में अगर इसमें सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन वगैरह हो जाए या कुछ चेंज हो जाए, एकदम से क्लियर नहीं हो रहा है, तो उस केसेस में ज़रा से यहाँ से मटेरियल लिया जाता है, बेसिकली खुरच लिया जाता है ऊपर की जो नेल की स्किन है, और उसको फिर माइक्रोस्कोप में एग्जामिन करके देख लिया जाता है। इस जो नाखून के Fungal Infection है उसमें एक जो बड़ी प्रॉब्लम ये है कि इसमें अमूमन दर्द नहीं होता और उतना ज़्यादा खुजली नहीं होती, इसलिए लोग डॉक्टर को दिखाने नहीं जाते, क्योंकि इसमें ना तो खुजली होती है, ना जलन होती है, ना दर्द होता है। बाकी जो शरीर के इन्फेक्शन होते हैं जैसे कि जांघों में हो जाना या स्किन में हो जाना, वहाँ पे दर्द जलन होती है, पर ये नाखूनों में नहीं होती, इसलिए अमूमन लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते, मतलब उनसे सलाह नहीं लेते, खुद से दवाइयाँ पूछ पूछ के लेते रहते हैं और थोड़े थोड़े दिन लगाते रहते हैं, इसलिए भी आराम नहीं मिलता। तो इस जो नाखूनों के Fungal Infection में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी आती है, राइट। अब आ जाते हैं इसके इलाज को कि इसको कैसे ठीक किया जाए। सबसे पहले आपको ये समझना है कि जो नाखूनों का Fungal Infection है इसका इलाज थोड़ा लंबा चलता है। आप कम से कम तो डेढ़ महीने और उससे ज़्यादा का समय समझ लो, दो महीने तीन महीने एवरेज है, और कई केसेस में ये ज़्यादा भी हो सकता है। स्पेशली तब प्रॉब्लम आती है जब लोग एक हफ्ते दस दिन इलाज किया, थोड़ा आराम मिला तो इलाज करना बंद कर दिया, राइट। ऐसे लोगों में फिर और ज़्यादा दिनों तक दवाई चलती है। अब दवाइयाँ इसमें जो क्रीम्स आती हैं, अमूमन लोग क्या करते हैं कि इसमें नाखूनों में अगर Fungal Infection हुआ तो कोई एक क्रीम ले लिया। इसमें समझने ये वाली बात है कि क्रीम अकेली इसमें इफ़ेक्टिव नहीं है, इसमें जो मुंह की दवाइयाँ हैं, एंटी फंगल दवाइयाँ हैं, वो मुंह से खानी पड़ेंगी। तो क्रीम आप लगा सकते हो, क्रीम से थोड़ा आराम मिल सकता है, जो हल्का टेम्परेरी आराम मिल सकता है, लेकिन परमानेंट क्योर नहीं होगा। तो इसके लिए एंटी फंगल जैसे कि आइट्राकोनाजोल है या फ्लूकोनाजोल है, ग्रिजियोफिल्विन है, टर्बिनाफिन, ये तीन चार तरह की दवाइयाँ आती हैं अलग अलग ब्रांड नेम से। तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो ये खाने दवाइयाँ अलग अलग डोज के हिसाब से कितना एज है और बाकी कंडीशन देख के, लीवर किडनी की क्या पोजीशन है, उस हिसाब से थोड़े दिन आपको दो महीने तीन महीने ये दवाइयाँ दी जाएंगी। और साथ में नेल पॉलिश आता है, राइट। नेल पॉलिश की अगर मैं बात करूँ, जैसे कि nail rox nail polish आता है जिसमें साइक्लोपेराक्स रहता है, वो भी एंटी फंगल है। तो नेल पॉलिश उस नाखून में लगाना है और खाने की दवाइयाँ लेनी है।
कुछ लोग जिनको नेल पॉलिश नहीं मिल रहा है, ये जो लगाने की क्रीम आती है वो लगा सकते हैं, लेकिन सिर्फ लगाने की जो क्रीम है उससे फ़ायदा पूरा कंप्लीट नहीं होगा। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखें कि इसका ट्रीटमेंट एक तो लंबा चलेगा, कम से कम आप दो से तीन महीने का समय मान लें, और दूसरा कि मुंह से खाने की दवाई अगर आप नहीं लोगे तो ये Fungal Infection जाएगा नहीं। प्रॉब्लम क्या है कि अगर ये Fungal Infection नहीं जाएगा तो यहाँ का इन्फेक्शन शरीर के हमारे दूसरे हिस्सों में लगेगा और घर के हो सकता है दूसरे सदस्य को भी लग जाए, एक ये भी बड़ा रिस्क रहता है। और लंबे समय में ये नाखून एकदम ख़राब होने की संभावना रहती है कि पूरा नाखून टूट गया या झड़ गया, ये बेसिकली इसमें प्रॉब्लम आने वाली रहती है, राइट। तो नेल पॉलिश, खाने की दवाइयाँ और कुछ लोग जिनको नेल पॉलिश नहीं मिल पा रही वो लगाने की क्रीम लगा सकते हैं। ओरल मेडिसिन ज़रूर लेना है। बचाव का तरीका ये होना चाहिए कि जो हाथ पैर होता है, अगर कोई पानी में ज़्यादा लंबे समय तक काम करता है तो अपने हाथ पैर काम करने के बाद अच्छे से धुल के इसको सुखाना है। तो हाथ पैर ड्राई होना चाहिए, सूखे हुए होने चाहिए। और इसके साथ में अगर जैसे पैर के नाखून में हो रहा है तो जूते वगैरह साफ़ सुथरे पहने, जूते मोजे उसको साफ़ रखना है, गीले नहीं हो। उसमें पाउडर भी आता है, आजकल पाउडर आते हैं जिसके अंदर ही एंटी फंगल दवाई डाल दी जाती है। तो बहुत सारे बाज़ार में पाउडर होते हैं जिसमें कीटोकोनाजोल टाइप की जो दवाइयाँ हैं एंटी फंगल, वो पाउडर में डली रहती हैं, तो वो पाउडर भी आप यूज कर सकते हो। और इस बात का भी ध्यान रखें कि जब भी कहीं ऐसी जगह जाएं जहाँ पे ज़्यादा लोगों के उस सामान को टच करने की संभावना हो, जैसे कि नाई की दुकान है, नाई जो तौलिया यूज करता है, जो टॉवल यूज करता है, जो क्रीम यूज करता है, जो काटने की अपनी कैंची वगैरह यूज करता है, या तो जो पब्लिक टॉयलेट होते हैं जहाँ बहुत सारे लोग टॉयलेट में जाते हैं, कोई ऐसी फर्नीचर है, बेड है, सोफ़ा है जहाँ पे बहुत सारे लोग बैठते हैं, या स्विमिंग पूल वगैरह हो गए, तो इस तरह की जगह को अवॉइड करें, क्योंकि यहाँ से भी इन्फेक्शन आ सकता है। जैसे कि हमने बताया कि ये छुआछूत की बीमारी है, फैलने वाली बीमारी है। तो ये बेसिकली नेल इन्फेक्शन के बारे में है। हाथ पैर के नाखूनों में अगर ये फंगस का इन्फेक्शन के बारे में है तो दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक तो खाने की दवाई लेनी है और दवाई लंबे समय तक लेनी है, और अपने घर के सदस्यों का बचाव करना है कि अब मेरे से कहीं उनको ना हो जाए। तो I hope ये वीडियो हेल्पफुल होगा इस नाखून के इन्फेक्शन को ठीक करने या और उसको प्रिवेंट करने के लिए।